नमस्कार। सर्दियों का मौसम और सर्द हवाएँ इस समय उन्हीं चुनौतियों की तरह चुभ रही हैं जिन जिससे ज़िंदगी का सामना अक्सर होता रहता है। लेकिन अगर ज़िंदगी सेहतमंद हो, स्वस्थ हो, तो ये चुनौतियाँ आती हैं और जाती भी हैं। तो चलिए एक बार फिर हम अपने स्वास्थ्य की और सेहत की बात करते हैं और विशेषतः सर्द मौसम में जो बीमारियाँ हमें सताती हैं, बुज़ुर्गों और बच्चों को लेकर के विशेष ख्याल कैसे रखे जाएं, यही चर्चा करेंगे और साथ ही साथ ओमिक्रॉन पे भी चर्चा करेंगे। और हमसे अपने ज्ञान को साझा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मनमोहन शंकर। आप सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र वाराणसी में कार्यरत हैं। डॉक्टर मनमोहन, हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मीनाक्षी जी।
और अभी आ, सर्दी का जो मौसम है वो अपने चरमोत्कर्ष पर है। ऐसी स्थिति में थोड़ी एहतियात ज़्यादा बरतने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो कैसे पेशेंट्स अभी आ रहे हैं और कौन-कौन सी वो समस्याएं हैं जो ज़्यादा देखने को मिल रही हैं?
जी हाँ, आ, सर्दी जैसा कि आपने बताया कि हमारे चरम सीमा पे अब पहुंच रही है, तो ज़्यादातर हम लोगों ने पहले से भी देखा है और आज भी देख रहे हैं अपने ओपीडीज में कि इस समय पेशेंट ज़्यादातर फ्लू के, कोल्ड के, कफ के, डायरिया, ये पेशेंट आ रहे हैं।
जी। जी। जी।
और साथ ही साथ जो क्रोनिक डिजीजेज होती है इस मौसम में, लाइक बुज़ुर्गों के लिए स्पेशली एहतियात देना चाहूँगा, हार्ट पेशेंट, कार्डियक पेशेंट, सर्दियों के मौसम में हार्ट अटैक की थोड़ी संभावनाएं ज़्यादा हो जाती हैं, क्योंकि इस समय ब्लड की जो विस्कोसिटी होती है, थिकनेस होती है, वो बढ़ जाती है।
जी। जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो थोड़ा सा इस मौसम में बच्चों और बुजुर्गों के एहतियात लेने की ज़्यादा ज़रूरत होती है।
हम्म हम्म।
हालांकि सभी एज ग्रुप को इसमें इस मौसम में एहतियात बरतने की ज़रूरत है।
जी।
बच्चों की बात करें तो कफ, कोल्ड, डायरिया, तो इसको एक एग्रीगेट एग्रीगेट टर्म अगर हम दें तो फ्लू लाइक सिम्टम, फ्लू फ्लू की अगर हम सबसे पहले बात करते हैं, फ्लू जो होता है influenza virus A and B से होता है, सी भी होता है, लेकिन सी में चूँकि डिजीज़ की सीवियरिटी उतनी घातक ये नहीं होता है और एपिडेमिक नहीं कॉज करता है, इसलिए हम लोग इन्फ्लुएंजा वायरस सी की बात नहीं करते, ए और बी।
जी। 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 हम्म हम्म। जी।
ए और बी ही डिजीज, ये डिजीज जो कॉज करता है, ये पॉपुलेशन में एपिडेमिक का रूप लेती है। सबसे पहले हम लोग समझें, आ, सुनते रहते हैं कि महामारी या एपिडेमिक क्या होता है।
जी।
एपिडेमिक होता है कोई डिजीज अपने पॉपुलेशन में पहले से ही रहता है। ऐसा नहीं होता है कि गर्मी के दिनों में कफ, कोल्ड, डायरियाज वगैरह नहीं होते हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो अगर एक जो हमारा एक्सपेक्टेड परसेंटेज होती है डिजीज की, वो पॉपुलेशन में है, तो उसको एंडेमिक वर्ड, यानी कि वो अभी महामारी का रूप नहीं लिया।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन जब यही किसी पर्टिकुलर सीजन में इसकी एक्सपेक्टेड परसेंटेज से अगर ज़्यादा ये हो जाता है तो एपिडेमिक का रूप लेने लगती है। तो विंटर के सीज़न में थोड़ा सा ये अपने एक्सपेक्टेड परसेंटेज से ज़्यादा बढ़ जाती है।
जी।
रीज़न ये होता है कि ये जो वायरल डिजीज है, फ्लू एक वायरल डिजीज है और वायरस को स्प्रेड करने के लिए ये जो मौसम होता है विंटर का सीज़न, सर्दियों का सीज़न, इसमें एक उनको अप्रोप्रिएट इन्वायरमेंट मिलता है ताकि वो तेज़ी से प्रोपोगेट करते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और साथ ही साथ जो इसमें स्प्रेड करने के लिए, क्योंकि स्प्रेड करने के लिए किसी न किसी मीडिया की ज़रूरत होती है वायरस को या बैक्टीरिया को एक जगह से दूसरे जगह। तो सर्दियों के मौसम में हम देखते हैं कि जो हमारी पार्टिकल्स होती है एयर्स में, ठीक, तो उसके थ्रू जो स्प्रेडिंग होती है छींकने से या खांसने से, तो कुछ ज़्यादा समय तक ये वायरस होते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में सर्वाइव करते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
तो उसके कांटेक्ट में जब पर्सन आता है तो दूसरे को भी ये बीमारी हो जाती है, तो इजली होती है थोड़ी सी।
जी। हम्म, हम्म।
अब बात करें अगर हम फ्लू की, फ्लू की अभी हम बात कर रहे हैं कि ये तो कॉजेटिव एजेंट है हमारे influenza virus A and B.
जी।
अब होता है सबसे बड़ी बात कि इसको हम पहचानें कैसे।
हम्म, हम्म।
तो पहचानने का सबसे सरल तरीका है कि इसमें फीवर होता है। फीवर जो होता है हाई ग्रेड की थोड़ी होती है, 103 से ज़्यादा, 103 से 5 के बीच में हाई ग्रेड की फीवर होती है।
हम्म, हम्म। जी।
रनी नोज, स्टफी नोज, खांसी, कफ होने लगता है, हेडक होता है, बच्चों में टायर्डनेस मिलता है, बच्चे जो भी है फीडिंग में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, डिहाइड्रेशन भी होता है। और कुछ केसेज में तो ऐसा भी देखा जाता है कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम्स ही मिलते हैं।
जी।
गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम्स का मतलब हमारा है कि नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया।
जी।
ओके, तो इसमें एक हमें सावधानी लेने की बहुत ही ज़रूरत होती है ताकि ये डिजीज, कहा गया है हमेशा से कि ही abstain in better than cure, सावधानी पहले बरत लेनी चाहिए ताकि वो बीमारी ही ना हो।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो इसमें हमें सर्दियों में, चूँकि विंटर डिजीज है ये फ्लू, तो विंटर से हमें बचना है।
हम्म।
बचने के तरीके वो हालांकि सभी घर की गृहिणियाँ और बड़े जानते हैं कि विंटर से बच्चों को कैसे बचाया जाए।
हम्म, हम्म।
गर्म कपड़े पहना कर रखें, गर्म तासीर की खाना भोजन जो भी है हम उनको दें, बुजुर्ग हो या एडल्ट हो।
जी।
इसमें हमें कोल्ड चीज़ों से बचना है। सबसे ज़्यादा है कि इसमें हम इस समय दही का सेवन ना करें, कोल्ड ड्रिंक्स बच्चों को ना दें, आइसक्रीम ना दें, तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
गर्म तासीर का खाना खाएं तो उसमें कुछ जिक्र करना चाहेंगे घरेलू जो हमारे नुस्खे हैं दादी नानी के, और वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका हमें ज़्यादा सेवन करना चाहिए इस समय?
हाँ, गर्म तासीर में हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
गर्म तासीर के खाने से मतलब है हमारा कि जब से कोविड चला है तब से ये चर्चा में है कि थोड़ी सी हम ऐसी चीज़ें खाएं जिससे कि कफ ना हो, cold like symptoms, flu like symptoms ना हो, इससे हम अवॉइड करें, क्योंकि cold and flu like symptoms आए तो हमें कोविड नाइन्टीन टेस्ट कराने के बिल्कुल दिमाग कहीं ना कहीं हो जाता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोविड इन्फेक्टेड पर्सन हो गया है।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
तो गर्म तासीर के खाना इसलिए इस समय तो जब से कोविड आया तब से हम लोग सलाह दे रहे हैं। तो इसमें गर्म तासीर में है कि जो भी गर्म मसाले होते हैं, भगवान ने ईश्वर ने बहुत कुछ बनाया, उसमें गर्म मसाले बहुत काम की चीज़ है।
हम्म।
तो इस समय अगर चाय का सेवन करते हैं तो जो भी चाय लेते हैं तो उसमें कोशिश करें कि हम आ, काली मिर्च का पाउडर का यूज करें, जिंजर का यूज करें, है ना।
जी।
तो काढ़ा का इस्तेमाल शुरू से कहा जा रहा है, तो काढ़े में भी हम क्या कर रहे हैं कि गिलोय का ज़रूर से कह रहे हैं कि गिलोय ऐड कर दें, दालचीनी भी आप यूज कर सकते हैं, ऐड करा सकते हैं काढ़े में, या चाय में भी आप यूज कर सकते हैं। तो गर्म तासीर से मतलब एक ठंडी चीज़ों का इसमें थोड़ा अवॉइड करना है।
हम्म, हम्म।
अब इस समय लौकी का सेवन थोड़ी सी ठंडी चीज़ है, या हमारे बनानाज का सेवन ना करें फ्रूट में तो बेहतर है।
हम्म, हम्म। जी।
तो चाय दूसरी बात, अजवाइन बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है। बच्चों को भी खास करके अजवाइन को अगर पानी में उबाल करके काढ़े के तौर पे कुछ नहीं तो अजवाइन का पानी दे तो इम्यूनिटी को भी इन्हेंस करता है और बॉडी भी अंदर से थोड़ी सी वार्म अप रहती है।
बिल्कुल।
और मैं चूँकि हम लोग सेहत की बात कर रहे हैं तो हम लोग खाने पीने पे तो बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, लेकिन लाइफ स्टाइल आज के दौर में, मैं कहूँगा लाइफ स्टाइल आज के दौर में बहुत मायने रखता है।
जी।
हम अपने, मैं सभी से अपील करूँगा, चूँकि हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी बहुत पहले अपील किया, योगा, योगा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। हम्म, हम्म।
वार्मिंग एक्सरसाइज कि जो कि बॉडी को वार्म करे।
जी।
योगा अपने आप में भी बहुत सारे दवाओं, दवाएं तो हैं लेकिन उनसे ये कम काम नहीं करता है।
बिल्कुल, यानी कि योग के साथ-साथ एक नियमित जीवनचर्या है जो हो, और ख़ास तौर पे खान-पान का इस मौसम में ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। सर्द गर्म से बचने के लिए हर एहतियात को हम ध्यान में रखें और बुज़ुर्गों को लेके, बच्चों को लेके विशेष सतर्कता रखनी है। ख़ास तौर पे वो जो पेशेंट्स हैं जो शुगर के हैं, हाई बीपी के हैं जो है, उन लोगों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे इस समय?
जी हाँ।
जैसे मॉर्निंग वॉक के लिए वो निकलते हैं, अभी योग की बात चली तो अभी के लिए क्या अलर्ट है उनके लिए?
हम्म हम्म। हाँ, ये मैं कहना चाहूँगा कि अगर मौसम बहुत सर्द हो तो आ, वो बाहर निकल कर के वॉकिंग थोड़ा अवॉइड करें बुजुर्ग, क्योंकि मैंने बोला कि ठंड के लिए बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं।
जी। जी। जी।
क्योंकि ब्लड की विस्कोसिटी, खास करके आपने बोला कि जो डायबिटीज और ब्लड प्रेशर के पेशेंट, तो ब्लड प्रेशर में चूँकि ब्लड की विस्कोसिटी अगर ज़्यादा होगी, थिक थोड़ा सा ब्लड गाढ़ा हो जाता है इसमें, तो उसकी जो आ, हमारी ब्लॉकेज की चांसेज है कोरोनरी आर्टरी की, जो हार्ट में हमारी मेन आर्टरी जो ब्लॉकेज होती है, कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज की चांसेज बढ़ जाती है।
जी। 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 जी।
तो इसलिए ठंड के एक्सपोजर से उनको बचना है। तो कोशिश करें कि या तो घर में ही हम अपना टहलें, या तो मौसम थोड़ा सा कम सर्द हो, कम टेम्परेचर ज़्यादा हो, हाँ तो हाँ तो अपना टहल सकते हैं।
जी। धूप निकल जाए तो उस समय जो है वॉक के लिए जाएँ।
योगा बैठ कर के अनुलोम विलोम ये सब सारी चीज़ें कर सकते हैं।
जी। जी।
हार्ट के पेशेंट को, कार्डियक पेशेंट को थोड़ा सा हम लोग कहते हैं कि अचानक झुकना, अचानक उठना, ये सब चीज़ें मना करना है।
हम्म हम्म।
ठंड के मौसम में एक और भी चीज़ें होती हैं, ठंड के वैसे भी कार्डियक पेशेंट को कि अगर सोकर जगते हैं पेशेंट, तो हम लोग सलाह देते हैं कि सोकर जगने के बाद कुछ मिनट पहले बिस्तर पे बैठें, बैठने के बाद अपना पैर नीचे करके थोड़ा सा हाँ वो करें, देन स्टैंड अप हो।
जी। हम्म हम्म। जी।
अचानक कभी भी खास करके रात्रि के समय सोकर अगर नींद खुलती है तो किसी भी कार्य के लिए तो अचानक नहीं उठना चाहिए।
हम्म हम्म।
इससे अचानक ब्लड प्रेशर डाउन होकर के और हार्ट अटैक की संभावनाएं बढ़ती है।
जी। बढ़ जाती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल। और बच्चों में जो है विशेष करके और बड़ों में भी कभी-कभी ठंड लगने की वजह से डायरिया की समस्या देखने को मिल रही है इस समय, तो ऐसे में हमें क्या एहतियात बरतना चाहिए जिससे कि ये डायरिया जानलेवा ना हो जाए?
जी हाँ, जी हाँ।
जी।
जी हाँ, अगर ठंड लगने से बिल्कुल सिम्टम्स में डायरिया, फीवर, वोमिटिंग, ये सारे सिम्टम्स आने लगते हैं।
जी।
तो अगर किसी को ऐसा होता है तो चूँकि ये जानलेवा ना हो जाए, इससे हमें सावधानी बरतनी है।
जी।
क्या करें अगर हो ही गया तो क्या करें क्या ना करें।
जी। जी।
सबसे पहले अगर डायरिया होता है तो ये है कि इसमें डायरिया तब तक जानलेवा नहीं होता है जब तक कि हमारी बॉडी में फ्लूइड की कमी ना हो।
जी।
बॉडी में जब तक फ्लूइड मेंटेन रहेगा तो डायरिया चाहे लूज मोशन, हमारी डायरिया दिन भर में चार बार, पाँच बार, दस बार हो, तब तक वो जानलेवा हो ही नहीं सकता है।
जी।
तो इसके लिए प्रॉपर फ्लूइड मेंटेनेंस, जिसको कि हम लोग ओ आर एस के थ्रू करते हैं, ओ आर एस देते रहे।
जी।
सबकी एक डोजेज होती है और इतनी डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता हूँ। तो एक तो ओ आर एस देना है। दूसरी चीज़ है कि जब भी डायरिया हो तो जिंक को भी हम लोग एडवाइज करते हैं।
जी।
जिंक because immunity को इन्हेंस करता है।
जी।
Zinc is not only for the diarrhoea, it's enhance the immunity, so helps in a group of diseases.
ji.
ये ग्रुप ऑफ डिजीजेज को ट्रीट करने में हेल्प करता है। ओके, तो जिंक को हम लोग इसमें ऐड अप करते हैं। हाँ, ये मैं कहना चाहूँगा कि एंटीबायोटिक का इस्तेमाल, सबसे मैं ये आ, निवेदन करता हूँ कि एंटीबायोटिक का इस्तेमाल जल्दी ना करें, क्योंकि लॉट्स ऑफ डायरिया जो होती हैं विदाउट एंटीबायोटिक भी ट्रीट हो सकती हैं, सही हो सकती हैं जिंक और ओ आर एस की सहायता से, घरेलू नुस्खों की भी सहायता से।
जी। जी।
तो एंटीबायोटिक चूँकि वायरल डायरिया बच्चों में खास करके मैं कहना चाहूँगा कि रोटा वायरल डायरिया बहुत ही कॉमन होता है, चूँकि वो वायरल है तो एंटीबायोटिक की क्या नीड है।
हम्म हम्म। जी।
इससे बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट बच्चों के हेल्थ पे आ रही हैं, जिसके लिए मैं निवेदन करता हूँ कि एंटीबायोटिक का जल्द इस्तेमाल ना करें।
बिल्कुल। और अब बातचीत करना चाहेंगे ओमिक्रॉन को लेकर के। अभी उसकी भी दस्तक है और क्या स्थिति है उसकी, क्या सिम्टम्स हैं उसके, क्योंकि अभी कफ एंड कोल्ड का ये दौर चल ही रहा है, तो क्या उससे मिलते-जुलते ही लक्षण हैं या कुछ अलग हैं?
जी जी। हाँ, ओमिक्रॉन की बात अगर करें तो ओमिक्रॉन तो हमारे इंडिया में आ ही चुका है, जैसा कि आप जानती हैं।
जी।
और इंडिया में भी, हमारे उत्तर प्रदेश में भी दस्तक ओमिक्रॉन दे चुका है।
जी।
अभी तक की अपडेट जहाँ तक मेरे पास है तो 781 केसेज ओमिक्रॉन की इंडिया में आइडेंटिफाई हो चुकी है, जिसमें सबसे ज़्यादा दिल्ली 281 एंड सेकेंड पे महाराष्ट्र हमारा 168 केसेज हो चुकी हैं। तो चूँकि ओमिक्रॉन में आ, मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी तक जहाँ तक रिसर्चर्स हमारे रिसर्च पे पहुँचे हैं तो ये पाएँ कि इसकी कम्युनिकेबिलिटी यानी person to person spread in the community, इसकी ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स कम्युनिकेबिलिटी है हमारी डेल्टा वायरस के कंपैरिजन में।
जी। जी।
तो बहुत तेज़ी के साथ ये स्प्रेड कर रहा है।
जी।
तो मैं ये कहना चाहूँगा इस स्प्रेड वर्ड पे, अभी मैंने कहा कि abstain is better than cure, तो इसको क्यों ना हम ऐसा करें कि इसके चेन को ही तोड़ें, जैसा कि पहले से चल रहा है।
जी। जी।
तो चेन को तोड़ने के लिए फिर वही चीज़ें, दो गज की दूरी, मास्क है ज़रूरी, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का स्लोगन है।
जी। जी। हम्म, हम्म।
तो ये डिस्टेंस, फिजिकल डिस्टेंस को मेंटेन करना है, मास्क वियर करना है, फ्रिक्वेंटली हैंड वॉशिंग करना है। इसमें हमें बच्चों को भी अपने सिखाना है कि आ, कभी भी बाहर से आओ या खेल कर आओ तो हैंड वॉश ज़रूर बच्चे करें।
जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल, यानी एक जो लंबी चर्चा हैंड वॉश पे और दो गज़ की दूरी पे, मास्क वेयरिंग पे हम कर चुके हैं, उसे अभी भी लगातार अपनाने की ज़रूरत है, क्योंकि जो थोड़ी सी भी सावधानी अगर हटेगी तो शायद ज़िंदगी मुश्किल में आ जाएगी। इसी के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे डॉक्टर साहब, हमारे कार्यक्रम में शामिल हुए और इतनी अच्छी जानकारी दी। उम्मीद करते हैं कि इन सर्दियों में भी हम अपनी सेहत का पूरा ख्याल रख रहे होंगे। तो चलिए इसी के साथ दीजिए इजाज़त, फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।
नमस्कार।